अध्याय 10 उन्हें पापी ना ठेराता परंतु उनके द्वारा प्रतिवर्ष पापों का स्मरण हुआ करता है क्योंकि अन्होना है कि बैलों और बक्रों का लहू पापों को दूर करे इसी कारण वो जगत में आते समय कहता है कि वलिदान और भेट तूने न चाही पर मेरे लिए एक देह तयार की होम बलियों और पाप बलियों से तू प्रसन नहीं हुआ तब मैंने कहा देख मैं आ गया हूँ पवित्र शास्त्र में मेरे विशय में लिखा हुआ है ताके हे परमेश्वर तेरी इच्छा पूरी करूँ उपर तो वो कहता है के न तूने बलिदान और भेट और होम बलियों और पाप बलियों को चाहा और न उनसे प्रसन हुआ यदिपी ये बलिदान तो विवस्था के अनुसार चड़ाए जाते हैं फिर ये भी कहता है की निदान वो पहले को उठा देता है ताकि दूसरे को निक्त करे उसी इच्छा से हम ये शुमसी की दे के एक ही बार बलिदान चड़ाए जाने के दौरा पवित्र किये गए हैं और हर एक याजक तो खड़े होकर प्रति दिन सेवा करता है और एक ही प्रकार के बलिदान को जो पापों को कभी भी दूर नहीं कर सकते बार बार चड़ाता है पर ये व्यक्ति तो पापों के बदले एक ही बलिदान सरवदा के लिए चढ़ा कर परमेश्वर के दहने जा बैठा और उसी समय से इसकी बाट जो रहा है कि उसके बैरी उसके पाउं के नीचे की पीड़ी बने क्योंकि उसने एक ही चढ़ावे के द्वारा उन्हें जो पवत्र किये जाते हैं सरवदा के लिए सिद्ध कर दिया है और पवत्र आत्मा भी हमें यही गवाई देता है क्योंकि उसने पहले कहा था कि प्रभू कहता है कि जो वाचा मैं उन दिनों के बाद उनसे पादूँगा वो यह है कि मैं अपनी व्यवस्थाओं को उनकी हर्दे पर लिखूँगा और मैं उनके विवेग में ढालूँगा फिर वो यह कहता है कि मैं उनके बादों को और उनकी अधर्ण के कामद को फिर कभी इसमरण न करूँगा और जब इनकी शमा हो गई है तो फिर पाप का बलिदान नहीं रहा सो हे भाईयो जब कि हमें येशु के लहु के द्वारा उस नए और जीवते मार्क से पवत्र स्थान में प्रवेश करने का हयाब हो गया है जो उसने परदे अर्था अपने शरीर में से होकर हमारे लिए अभिशे किया है और इसलिए कि हमारा ऐसा महान याजक है जो परमेश्वर के घर का अधिकारी है तो आओ हम सचे मन और पूरे विश्वास के साथ और विवेक का दोश दूर करने के लिए हिर्दे पर छिड़काव लेकर और दे को शुद जल से थुलवा कर परमेश्वर के समीब चाएं और अपनी आशा के अंगिकार को दृटता से थामे रहें क्योंकि जिसने प्रतिग्या की है वो सच्चा है और प्रेम और भले कामों में उसकाने के लिए एक दूसरे की चिंता किया करें एक दूसरे के साथ इखटा होना ना छोड़ें जैसे की कितनों की रिती है पर एक दूसरे को समझाते रहें और ज्यों ज्यों उस दिन को निकट आते देखो त्यों त्यों और भी अधिक ये किया करो क्योंकि सच्चाई की पहचान प्राप करने के बाद यदि हम जान बूच कर पाप करते रहें तो पापों के लिए फिर कोई बलिदान पाकी नहीं हाँ, दंड का एक भयानक बाट जोना और आक का जोनन पाकी है जो विरोधियों को भस्म कर देगा जबकि मूसा की विवस्था का ना मानने वाला दो या तीन जनों की कभाई पर बिना दया के मार डाला जाता है तो सोच लो कि वो कितने और भी भारी दंड के योग ठहरेगा जिसने पर मेशर के पुत्र को पाउं से रौदा और वाचा के लहु को जिसके द्वारा वो पवित्र ठहराया गया था अपवित्र जाना है और अनुग्रह के आत्मा का अपमान किया क्योंकि हम उसे जानते हैं जिसने कहा कि पर्टा लेना मेरा काम है मैं भी बद्रा लूँगा और फिर ये कि प्रभू अपने लोगों का अन्याय करेगा जीवते परमेशर के हातों में पढ़ना भयानक बात है उन पहले दिनों को स्मरण करो जिन में तुम जोती पाकर दुखों के बड़े जहमेले में इस्तिर रहे कुछ तो यों कि तुम निंदा और गलेश सहते हुए तमाशा बने और कुछ यों कि तुम उनके साजी हुए जिनकी दुर्धशा की जाती थी तुम कैदियों के दुख में भी दुखी हुए और ये जानकर कि तुम्हारे पास एक और भी उत्तम और सरोदा ठैरने वाली संपती है अपनी संपती भी आनन से लुटने दी सो अपना हयाब ना छोड़ो क्योंकि उसका प्रतिफल बड़ा है तुम्हे धीरस धर्णा अवश्य है ताकि परवेश्वर की इच्छा को पूरी करके तुम प्रतिज्या का फल पाओ अब बहुत ही थोड़ा समय रह गया है जबकि आने वाला आएगा और देर न करेगा मेरा धर्वी जन विश्वास से जीवित रहेगा और यदि वो पीछे हट जाए तो मेरा मन उससे प्रसन नाओगा पर हम हटने वाले नहीं कि नाश हो जाए पर विश्वास करने वाले हैं कि प्राणों को बचाएं अबका ऑने प्राण ऴें